साथवन उसकार बहुत स्वागत है हमारे इसे चैनल में दोस्तों जेनरल साइंस के इस सीरीज का यह हमारा दूसरा वीडियो है इसका फर्स्ट पार्ट जो है अल्रेडी अपलोड कर चुका हूँ अगर आप उसे देखना चाहें तो उसका लिंक जो है कोई सी वीडियो को डिस सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज आप हमारे चल को जुरूर सब्सक्राइब कर लिजेए और साथ में बेल आइकन भी और कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आइए दोस्तों यह सभी इंप्रेंट कोस्टन से तो आप इस वीडियो को पुरे ध्यान से और लास तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर चले दोस्तों देखते हैं पहला प्रस्ट पहला प्रस्ट है हिर्दय एक मिनट में धड़कता है दोस्तों हिर्दय एक मिनट में जो है 72 बाल धड़कता है काफी महत पूर्ण कोशन है दोस्तों खून का का जीवन काल है दोस्तों एक सब बीस दिन लाल रख कर निकाओं का जीवन काल है दोस्तों एक सब बीस दिन नेक्स्ट कोस्टन है अब विटामिन सी का सरोतम सरोत है दोस्तों आवला विटामिन सी का सरोतम सरोत है दोस्तों आवला नेक्स्ट है मानो सरीर में गुर्दों का पर किस ने किया दोस्तों चिचक के टिका की बात करें तो एडवर्ड जिनर ने जो है इसका बिसकार किया था नेस्ट कोश्चन है राइबो जों पादब का भूमिगत प्रारूप है दोगा दोस्तों ताना सरीर में कुल हड़ियों की संख्या है दोस्तों दोस अच्छे काफी महत भीस्ति है दोस्तों ओर झांग की हडी है यह भी काफी महत्तपूर्ण है दोस्तों नेस्ट कोश्चन है रुधिर का तरल भाग है दोस्तों पलाज्मा रक्ष्वमो में सरवधाता और सर अगराही हैं दोस्तों करंसा ओ तथा एबे जाज ए और सर्वधार दोस्तो वो और सरवगराही है यह भी काफी महत्पूर्ण कोशन है दोस्तो पीत उत्पन होता है दोस्तो यक्रित में पीत उत्पन होता है दोस्तो यक्रित में हाइडरोफोविया संबंदित है दोस्तों कुत्ते के काटने से हाइडरोफोविया संबंदित है दोस्तों कुत्ते के काटने से नेस्ट कोश्चन है बाइरोलाजी संबंदित है दोस्तों बाइरोलाजी की बात करें तो विस्ताणों के अध्यान से संबंदित है बाइरोलाजी नेश्ट कोश्चन है खुन थक्का नहीं जमता है दोस्तों खुन थक्का जो है हिमोफिलिया रोग में जो है नहीं जमता है नेश्ट कोश्चन है ट्रेकोमा यो गलुकोमा रोग संबंदित है दोस्तों आख से नेस्ट कवेशन है भुपाल गैसकरन्ड 1984 में रिशा हुआ था तू मिठाइल आईसोसानईट का नेस्ट कवेशन है प्रोटीण का पाज़न होता है नेस्ट roupण है हिमोगलोबिन में पाया जाने वाला तत्व है दोस्तों हिमोगलोबिन में पाया जाने वाला तत्व है लोहा लार में पाया जाने वाला एंजाइम है दोस्तों टाइलिंग काफी महत्तपूर्ण कोशन है दोस्तों लार में पाया जाने वाला एंजाइम है दोस्तों नेस्ट कोशन है थायराक्सिन हर्मोन अस्तरावित होता है दोस्तो थायराइट गरंथी से नेस्ट कोशन है दो प्रमोख वनसानुगत रोग है दोस्तो वरधाता और हेमोफिलिया काफी महत्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्प मस्तिस्क में नेश्ट कोष्चन है इन्सुलेन शरीर में बनती है दोस्तो अगनासे द्वारा काफी महत्तपुन कोष्चन है दुस्तो रख्थ करणिकाओं का निर्मार होता है अस्ती मज्यां में होता है मानो सरीर में गुर्ण सुत्र की संख्या होती है दोस्तों 46 या नितेश जोड़े काफी महत्तपून है दोस्तों मानो सरीर में गुर्ण सुत्र की संख्या 46 या नितेश जोड़े होते हैं हडियों में मुख्यता पाया जाता है दोस्तों केल्सियम वफासपोरस हड़ियों में मोख्य तपाया जाता है दोस्तों केल्सियम वाफस्पोरस कोको का ध्यान क्या कहलाता है दोस्तों माइकोलाजी कोको का ध्यान क्या कहलाता है दोस्तों माइकोलाजी वायुमंडल में अक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है दोस्तों प्रकास संसलेशन के द्वार वाजुमंडल में आक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है दोस्तो प्रकास संसलेशन के त्वारा नेस्ट कोशन है स्वस्त शरीर में खुन की मात्रा होती है दोस्तो पांच से छे लिटर काफी महत्पफून और कोशन है दोस्ते। नेस्ट कोशन है प्रतिकण है ये भी काफी महत्फफून कोशन है दोस्ते। नेस्ट कोश्चन है प्लाजमोडियम प्रजीवी है दोस्तों प्लाजमोडियम प्रजीवी की बात करें तो मैलेरिया रूख का जो है प्लाजमोडियम प्रजीवी है दोस्तों इस वीडियो में बस इतना है दोस्तों परतेक वीडियो में जो है लगभग 50 कोश्चन जो है कभर किया जा रहा है दोस्तो आई होप कि ये वीडियो पसंद आ होगा वीडियो पसंद आ होगा वीडियो पसंद आ है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे दोस्तो और ऐसे इंपोर्टन वीडियो जो है आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे आप बस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आगे हैं थैंक्स पर वाचिंग